सर ज़मीन हिंदुस्तान, अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर आरिफ कुरैशी और आप देख रहे हैं zee aarif zee YouTube channel. तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताने जा रहा हूं आज एक ऐसी दवा जो कि आपके आधे सर दर्द या पूरे सर दर्द या साइनस या आपके फेफड़ों में कफ जमा हुआ हो या आपकी नाक यानी कि दिमाग में आपके कफ जमा हुआ हो, इस तरीके के जैसा कि एक मर्ज होता है पीनस, वो पीनस में भी बहुत जबरदस्त काम करेगा ये नुस्खा। तो मेरे भाइयों, आप देखते रहें zee aarif zee YouTube channel. दोस्तों, मैं आपको बताना ये चाहता हूं कि आप अगर इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते हैं तो लोगों की परेशानियां ज़्यादा से ज़्यादा दूर करने में आप भी हकदार होंगे। और हमारा भी यही उद्देश्य है कि मैं लोगों की परेशानियों का जितना जानकार हूं उतना लोगों की परेशानियों का हरण कर सकूं। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताना जा रहा हूं कि सिर दर्द में आपको क्या चीज उपयोग करना है। सिर दर्द हो, साइनस हो, कफ जमा है ब्रेन में, नसों में बराबर कफ जमा रहता है, इस वजह से मनुष्य का सिर दर्द होता है। और अगर साइनस है या पीनस है तो उसके लिए बहुत ही लाभदायक नुस्खा मैं आपको बता रहा हूं। अब पहले ये जान लें कि रीठा, बहुत सारे हमारे भाई बंधु ये अलग-अलग प्रदेश के होते हैं, तो उनको रीठा जानने के लिए मैं उनको अलग-अलग भाषाओं में मैं बताऊं कि रीठा कौन सी भाषा में क्या कहा जाता है। तो दोस्तों देखिएगा, आप रीठा के लिए आपको संस्कृत में देखिए मैं बताऊंगा, रीठा को कहते हैं रक्त बीज। हाँ दोस्तों, संस्कृत में इसको रक्त बीज कहते हैं और हिंदी में इसको कहते हैं रीठा। और दोस्तों गुजराती में कहते हैं इसको अरीठा और मराठी में इसको कहते हैं रीठा, पंजाबी में इसको बोलते हैं रेठा और तेलुगु, जो हमारे तेलुगु भाई है तेलंगाना में, तो उनके लिए मैं आपको बता दूं फीनी लामू बोलते हैं मेरे भाइयों तेलंगाना में इसको फीनी लामू। तो और मैं आपको बताना चाहता हूं, तमिल में पन्नान बोलते हैं और आसाम में मेरे भाइयों, आसाम में हैथा बुटी कहते हैं, आसाम में इसको हैथा गुटी कहते हैं और फारसी में फुनदुक। जी हाँ दोस्तों, ये थे उसके नाम अलग-अलग भाषाओं में, अलग-अलग प्रदेशों में। इसलिए मैं बता देता हूं ताकि अगर किसी भी किताब में आप कोई भी चीज देखें फुंदुक लिखा हुआ है तो आप कहेंगे ये फुंदुक क्या चीज होती है।
अगर आप हमारे ये चैनल देख रहे हैं तो आपको ये चैनल डेक डिक्शनरी की तरह भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं और इसे इस्तेमाल में ला सकते हैं। जैसे कि मान के चलो, अब जो तेलंगाना में मान के चलो कोई आपको बुक मिलती है तो तेलंगाना में फेनी लामू लिखा हुआ है तो आप समझ ही नहीं पाओगे ये फेनी लामू क्या होता है। अगर आप हमारा चैनल देखते रहेंगे तो आपको मालूम पड़ जाएगा ये तेलंगाना में फेनी लामू कहते हैं रीठे को। तो चलिए दोस्तों, बात को आगे ज़्यादा ना बढ़ाते हुए मैं अब आपसे बात करना ये चाहूँगा कि अगर किसी भी व्यक्ति को आधा सिर में दर्द है या पूरे सिर में दर्द है तो उसके लिए आधा सिर में दर्द है या पूरे सिर में दर्द है, सांस की दिक्कत है, कफ है, साइनस है, पीनस है, और आधे और पूरे सिर दर्द की अचूक और अद्भुत योग मैं आपको बता रहा हूँ। आपको क्या करना है कि रीठा, जो हिंदी भाषा में मैं रीठा बोला हूँ, उसको आपको दो पीस ले लेना है। और वो दो पीस आप बहुत ही महीन महीन उसके टुकड़े कर लीजिएगा। या क्या आप रीठे का चूर्ण ले लीजिएगा। रीठा का छिलका जो होता है, उसका ऊपर का चूर्ण छिलके का आप ले लेंगे। जितना मैंने अभी आपको बताया है, चाहे तो आप इसका मतलब दो से तीन ग्राम आपको रीठे के छिलके का चूर्ण लेना है और उसमें आपको, अगर आपने तीन ग्राम लिया है तो आपको छह ग्राम तिरकुट चूर्ण मिलाना होगा। क्या मिलाना होगा आपको? तिरकुट चूर्ण। अब जनाब समस्या ये पैदा होती है कि what is the Trikut चूर्ण, ये तिरकुट चूर्ण क्या होता है? तिरकुट चूर्ण आप किसी भी पंसारी की दुकान में जाकर के आप वहाँ से त्रिकुट चूर्ण को प्राप्त कर सकते हैं। वहाँ आपको त्रिकुट चूर्ण मिल जाएगा दोस्तों। अब जब आपने त्रिकुट चूर्ण ले लिया, आप क्या करेंगे, आपके आपको पानी को पकाना है। करीब 70 से 80 ग्राम पानी को पका लीजिएगा और जब वाष्प बन जाए, खूब कस के पक जाए, तीन चार खौल आ जाए, उसको बेहतरीन से ठंडा कर लीजिएगा। अब आपने जब उस पानी को ठंडा कर लेते हैं, बहुत ही एकदम बेस्ट ठंडा करना है। अगर आप चाहें तो इस पानी को ठंडा करने के लिए आप फ्रिज में भी रख सकते हैं। अब क्या करना है आपको, उस वक्त आपने ये दोनों चीजें, रीठे का चूर्ण और त्रिकुट चूर्ण को आपको उस पानी में डाल देना है।
अब उस पानी की अवधि होती है 48 घंटा। आप घड़ी देख लीजिएगा, बारह अड़तालीस घंटा, बारह चौ बारह चित बारह चुको अड़तालीस घंटा आपको ये चूर्ण उसमें डाले रखना है। जब ये चूर्ण उसमें डाले रखेंगे तो उसको आप तीन चार पांच घंटे में, दस घंटे में इस तरीके से पानी में जो डला इस तरीके से आपको मसलना भी है, ठीक है ना। आपको इस तरीके से मसलते भी रहना उस पानी को। और 48 घंटे के बाद पानी को आप किसी सूती कपड़े से छालेंगे, किसी सूती कपड़े से आप उस पानी को छानेंगे। अब जब आपने किसी सूती कपड़े से पानी को छान लेते हैं मेरे भाइयों, तो आप उस पानी को थिराने के लिए रख देंगे, निथारने के लिए आप उस पानी को रखेंगे। जब वो पानी थिरा जाए, जब वो पानी थिरा जाए तो उसको एक नया सिरिंज लेकर आए, नया सिरिंज, और ऊपर ऊपर का पानी थिराया हुआ पानी किसी ड्रापर नुमा बॉटल में डाल लें या के कोई भी ड्रापर ले आए, उसको साफ करके उसमें डाल लें। नीचे थोड़ा बहुत जो कचरा आपका छानने के बाद भी बचेगा उसको अलग हटा दें। उसके बाद आपको क्या करना है, नित्य नहर मुंह, सूरज निकलने से पहले, आपको सूरज निकलने से पहले उसको चार से पांच बूंद इस नाक में और चार से पांच बूंद इस नाक में डाल करके आपको इस तरीके से बैठे रहना है कम से कम पंद्रह मिनट। आपको पंद्रह मिनट कम से कम बैठे रहना है। और आपका जो सिर का दर्द है, मुझे लगता है कि एक हफ्ते के अंदर, एक हफ्ते के अंदर या दो हफ्ते लग जाए, बहुत पुराना होगा तो तीन हफ्ते लगेंगे, आपका सिर का दर्द, आधा सिर का दर्द हो या पूरे सिर का दर्द हो, आपका तीन हफ्ते से ज्यादा कतई टाइम नहीं लगेगा, आपका सही हो जाएगा। अगर व्यक्ति को सांस है या कि कफ जमा हुआ है, साइनस है या पीनस है, ये सारी चीजें आपको इसमें बहुत ही लाभदायक होंगी। अब चलिए मैं दोस्तों आपको बता दूं कि ये त्रिकुट चूर्ण अगर आपको मार्केट में ना मिले तो आप क्या करें। मुझे पता है आपको त्रिकुट चूर्ण सुनने में भी अजीब अटपटा लग रहा होगा कि जनाब ये त्रिकुट चूर्ण क्या है, कैसे बनेगा, मार्केट में मिलेगा कि नहीं मिलेगा। अब मैं आपको बता रहा हूं त्रिकुट चूर्ण बनाने का तरीका। आपको त्रिकुट चूर्ण के लिए आपको लेना पड़ेगा सोंठ, काली मिर्च, और पीपली, ये चीजें सब सामान्य भाग में ले लेंगे आप बराबर बराबर। एक बार फिर मैं बता दूं ताकि आप भूल ना जाएं। सोंठ, पीपली, काली मिर्च, ये संभाग मात्रा में ले लें और इसका चूर्ण बना लें। और जो मैंने मात्रा रीठे में डालने के लिए बताई है वो आपको उसमें डाल देनी है। 48 घंटे के बाद आपको नाक में डालना शुरू कर देना है। अगर आपको किसी भी प्रकार की कोई असुविधा हो इस लिक्विड को बनाने के लिए तो आप मुझको कॉल कर सकते हैं, लेकिन शाम के 8 बजे से 9 बजे रात तक एक घंटे का टाइम मैं आपको देता हूं। अब आप हमारा मोबाइल नंबर लिख लीजिए, चौरानवे इक्यावन सैतालीस छियानवे इकतालीस। ये था मेरा मोबाइल नंबर। तो खुदा हाफिज भाइयों।